हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आपके चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो ऐप है बहुत amazing है। आज की ऐप की लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों सबसे बड़ी बात है, अगर आप यूट्यूब चैनल आपको क्रिएट करते हैं तो उसके लिए आपको थंबनेल मेकर होना चाहिए आपके पास। ओके दोस्तों, या फिर थंबनेल मेकर का ज़रूरी नहीं कि आप सिर्फ यूट्यूब के लिए ही यूज़ करें, और भी बहुत पर्पस में आप यूज़ कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन सिर्फ इसीलिए नहीं है कि आप थंबनेल बनाएं, इससे आप बहुत कुछ क्रिएट कर सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले इस ऐप को हम खोलेंगे, जिसकी लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहाँ से जाके आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर आपको बैकग्राउंड चेंज करना है तो आप इस तरीके से चेंज कर सकते हैं, जो भी बैकग्राउंड आपको चेंज करना है। ओके दोस्तों, वाइट रखना है, इनर रखना है, स्किनी रखना है, शाइनी, मतलब जो भी इन्होंने ऑप्शन गिवन दे रखे हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे जाके इनको सेलेक्ट करके आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं अगर कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है तो, और कुछ सेलेक्ट करना चाहते हो वो भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अब बात करते हैं यहाँ पे पिक्स वगैरह किस तरीके से काम करती हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ, ऊपर प्लस का आइकन है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से जाके आप text, current date, sticker, shapes और गैलरी से कुछ भी चीज़ें उठा सकते हैं। जैसे मैं गैलरी से कुछ भी ले लेता हूँ, गैलरी से मैं कुछ फ़ोटोज़ लूँगा, देख लेते हैं दोस्तों, मैंने कुछ डाउनलोड कर रखे हैं। चलिए ये वाला फ़ोटो मैं ले लेता हूँ। ओके दोस्तों, ये वाला फ़ोटो इस तरीके से, हालांकि आप चाहें तो पीएनजी फ़ोटो डाउनलोड करके पीएनजी ले सकते हैं। ओके दोस्तों, चलिए मैं एक काम करता हूँ, पीएनजी फ़ोटो ले लेता हूँ, उससे बहुत अच्छी शेप थोड़ी सी बन के आ जाएगी। एक काम करते हैं, गैलरी में जाते हैं। गैलरी में जाने के बाद बहुत अच्छी एप्लीकेशन है, आप यूज़ करके ज़रूर देखिएगा दोस्तों। डाउनलोड्स में आए और इस तरीके से हमने ये फ़ोटो एक डाउनलोड कर लिया। ठीक है दोस्तों, इसको हम कर देंगे ट्रू, बाकी चीज़ों को हम कर देंगे डिलीट। ओके दोस्तों, इस तरीके से डिलीट के बटन पर क्लिक करेंगे और वो चीज़ें हो जाएंगी डिलीट। पीछे की चीज़ें हम डिलीट कर चुके हैं सारी, ये बच गई। ओके दोस्तों, अब चाहे तो हम बैकग्राउंड वगैरह चेंज करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। अब उसके अलावा यहाँ पे टेक्स्ट देना चाहते हैं तो ए के बटन पे जाके टेक्स्ट पे जाके आप स्टाइल चूज़ कर सकते हैं। स्टाइल पे जाएंगे, ब्राउज़ कीजिएगा। ओके दोस्तों, यहाँ पे सैम्पल वगैरह वगैरह जो भी आपको चाहिए, इस तरीके से जो भी चेंज करेंगे वो यहाँ पे हो जाएगा। ओके दोस्तों, बहुत सारे फॉर्मेट आपको मिल जाते हैं और ये बड़े इस तरीके से हो जाते हैं और दोनों हाथ से खींच के इसे थोड़ा बड़ा भी कर सकते हैं इस तरीके से। ओके दोस्तों, अभी के लिए इसे डिलीट कर देते हैं। ओके दोस्तों, और क्या इसके अंदर फीचर्स है? एक फीचर्स और है इसके अंदर, एक नहीं है, हालांकि बहुत सारे फीचर्स हैं जो आपको देखने होंगे। एक फीचर्स यहाँ पे आपको मिलेगा दोस्तों, बहुत amazing है, मैं आपको बताऊंगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है जो ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं, जिसे बोलते हैं स्ट्रोक। स्ट्रोक क्या होता है, ये आपको इनेबल करना होता है और जैसे ही आप इनेबल करते हैं इसके चारों तरफ बैकग्राउंड पे देखिए रेड कलर कलर का बॉर्डर आ चुका है। ब्लैक लाना चाहते हैं तो ब्लैक लेके आ सकते हैं। इनकेस अगर आपको इसकी विड्थ बढ़ानी है तो इस तरीके से विड्थ बढ़ा सकते हैं। ओके दोस्तों, क्रॉस कर देते हैं। इसके अलावा यहाँ पे इरेजर है, कलर फिल्टर्स है, कलर अगर आप चेंज करना है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। ओके दोस्तों, कुछ भी कर सकते हैं, बहुत amazing है ये एप्लीकेशन। ओके दोस्तों, क्रॉस कर देते हैं। इसके अलावा मास्क चाहिए तो मास्क आपको मिल जाते हैं इस तरीके से, मतलब मास्क में थोड़ा बहुत कुछ चीज़ें वगैरह आपको एक्सप्लोर करनी पड़ेंगी, इस तरीके से आप यूज़ करेंगे। ओके दोस्तों, और इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, यानी कि थ्री डी शेप अगर देना चाहते हैं, थ्री डी रोटेट अगर आप करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे और सारी चीज़ें हैं जैसे कि ट्रांसपेरेंट। ट्रांसपेरेंट का मतलब दोस्तों, जैसे मैंने पहले पिक एक पिक ली थी जो कि ट्रांसपेरेंट नहीं थी, तो वो पिक को आप ट्रांसपेरेंट यहाँ से बना सकते हैं। ओके दोस्तों, इमेज साइज़, इमेज वगैरह गैलरी से अगर आपको पिक करनी है तो वो आप यहाँ से ले सकते हैं। इसके अलावा कलर फिल्टर मिल जाएगा यहाँ पे। ओके दोस्तों, नॉइज़ अगर आपको रिमूव करनी है तो वो आप रिमूव कर सकते हैं। तो काफ़ी कुछ है इस एप्लीकेशन में सीखने जैसा और समझने जैसा। ओके दोस्तों, बाकी बहुत कुछ मैंने आपको इस एप्लीकेशन में बता दिया है। कॉन्ट्रास्ट अगर आपको एडजस्ट करना है तो कॉन्ट्रास्ट भी आप इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। देखा दोस्तों, तो काफ़ी कूल है ये एप्लीकेशन, बहुत सारे लोग इस ऐप को यूज़ करते हैं, बहुत amazing है। इसमें दोस्तों मैंने आपको बहुत कुछ बता दिया है, लेकिन बहुत सारी चीज़ ऐसी भी हैं जो आपको खुद एक्सप्लोर करनी होंगी। धीरे धीरे एक्सप्लोर करेंगे आप समझ जाएंगे। एप्लीकेशन बहुत amazing है, यूज़ कीजिएगा। कोई भी दिक्कत आती है मुझे बता दीजिएगा, मैं आपको अस्सी परसेंट इस एप्लीकेशन के बारे में बता चुका हूँ। ओके दोस्तों, बाकी खुद एक्सप्लोर कीजिए, दिक्कत आती है comment में बताइए, हम आपकी प्रॉब्लम को ज़रूर सॉल्व करेंगे। उम्मीद है समझ में आया होगा इस ऐप को किस तरीके से यूज़ करना है। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा इस एप्लीकेशन की, वहाँ से जाके आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।